तो अभी रिसेंटली हुंडई ने और hyundai venue के अंदर कुछ मेजर चेंजेस किए गए हैं, कुछ features ऐड ऑन किए गए हैं और वो बहुत ही अच्छे features हैं जो सभी cars के अंदर होने चाहिए। जैसा कि आप सब लोगों को पता ही होगा कि hyundai venue के अंदर पहले टॉप वेरिएंट के अंदर ही आपको छः एयरबैग मिल रहे थे। उसके अलावा जो नीचे वाले जितने भी मॉडल थे उसके अंदर दो एयरबैग्स आ रहे थे। अभी हुंडई ने सेफ्टी के ऊपर स्पेशल ध्यान दिया है और इसके जो नीचे वाले दो वेरिएंट है जिसकी बात करें एस एस एक्स और एस ऑप्शनल, उसके अंदर भी आपको चार एयरबैग मिल मिलेंगे। जो बेसिक जो नीचे वाला जो मॉडल है जिसके अंदर आपको ओनली दो एयरबैग मिलेंगे, जिसको बेस वेरिएंट बोलते हैं। उसके अलावा जो एस वेरिएंट आता है उसके अंदर भी आपको दो एयरबैग ही मिलेंगे। जो एस ऑप्शनल है उसके अंदर आपको चार एयरबैग मिलेंगे। उसके अंदर भी एक कंडीशन ये है कि अगर आप पेट्रोल गाड़ी लेते हो तो उसी कंडीशन में आपको चार एयरबैग मिलेंगे। वहीं डीजल की तरफ जाते हो तो डीजल के अंदर आपको ओनली वही दो एयरबैग ही मिलेंगे। फिर एकदम टॉप वेरिएंट के अंदर आपको छः एयरबैग मिलेंगे। फिर जो सेकंड मेजर चेंजेस है वो इस गाड़ी के अंदर आपको idle stop and go features आपको देखने के लिए मिलेगा, जो अधिकतर मारुति की cars के अंदर आता है। जैसा कि आप पार्किंग लाइट या फिर थोड़ी देर कहीं पर भी अपनी गाड़ी स्टॉप करते हो और गाड़ी थोड़ी देर बाद में जस्ट तीन या चार सेकंड बाद में ऑटोमेटिक बंद हो जाएगी। जैसे ही आप क्लच प्रेस करोगे और गाड़ी ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाएगी। इस features को हम बोलते हैं idle stop and go features. Hyundai इस features को ये हुंडई ने ये इस features को ये नाम दिया गया है और ये आपको एस वेरिएंट से मिल जाएगा। जैसे एस वेरिएंट है, एस ऑप्शनल है, एस एक्स है और एस एक्स ऑप्शनल है। इन सारे वेरिएंट्स के अंदर आपको ये features देखने के लिए मिलेगा। उसके अलावा जो थर्ड मेजर जो चेंजेस है वो किया गया है डीजल कार के अंदर। जो डीजल कार के अंदर जो इससे पहले जो जितने भी cars आ रही थी उसके अंदर 1500 सीसी का इंजन आ रहा था और जो गाड़ी का जो पावर था वो 100 पीएस का था। अभी जो रिसेंटली चेंजेस किया गया है अभी इस गाड़ी के अंदर और जो पावर पिकअप है जो 115 पीएस कर दिया गया है, मतलब 15 पीएस पावर बढ़ा दिया गया है। ऐसा क्या किया है हुंडई कंपनी ने जिससे कि इंजन तो वही है लेकिन पावर 15 पीएस बढ़ गया है। तो इसके अंदर हुंडई ने ज़्यादा कुछ चेंज नहीं किया है। जो टर्बो चार्जर आता है वो हुंडई कंपनी ने चेंज किया गया है, जिसकी वजह से आपको और 15 पीएस पावर एडिशनल मिलेगा। अभी जो रिसेंटली जो जितने भी नई cars आएगी हुंडई की जो venue है अभी 2023 के अंदर, तो उनके अंदर ये सारे features आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो I hope आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर आप भी गाड़ी खरीदने जा रहे हो तो ये features वाली ही कार ले, ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं आया है प्राइस के अंदर, ओनली दस हज़ार रुपये बढ़े हैं एयरबैग्स वाली cars के अंदर।